जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, रक्षाबंधन का त्यौहार सदियों से मनाया जा रहा है। समय के साथ इसमें कुछ बदलाव भी होते गए, लेकिन सदियों पुरानी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका महत्व आज भी प्राचीन समय की तरह बरकरार है। वैदिक राखी का रक्षाबंधन में विशेष महत्व है। रक्षाबंधन की वैदिक विधि में सबसे अहम भूमिका रक्षा सूत्र यानी राखी की है। माना जाता है कि वैदिक राखी न सिर्फ आपको अपनी विरासत और परंपरा से जोड़ती है, बल्कि आपके भाई की तरक्की के रास्ते के अवरोधकों को भी हटा देती है। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि वैदिक राखी कैसे बनाई जाती है, वैदिक राखी बनाने में किन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है और इस्तेमाल में लाई गई चीज़ों का क्या महत्व होता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। कच्चे सूत और हल्दी से बना रक्षा सूत्र शुद्ध और शुभ माना जाता है। पुराने समय में ऐसा कहा जाता है कि सावन के मौसम में यदि रक्षा सूत्र को कलाई पर बांधा जाए तो इससे संक्रामक रोगों से लड़ने की हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास होता है। साथ ही यह रक्षा सूत्र हमारे अंदर सकारात्मक ऊर्जा का संचरण भी करता है। वैदिक राखी बनाने के लिए पांच चीज़ों की आवश्यकता होती है। इसमें केसर, चंदन, दुर्वा, अक्षत और सरसों के दाने प्रमुख हैं। इसे तैयार करने के लिए उपयुक्त पांचों चीज़ों को रेशम या मलमल के कपड़े में बांधकर उसे लाल रंग के कलावे में पिरो दिया जाता है और इस तरह से वैदिक राखी तैयार हो जाती है। इसमें प्रत्येक सामग्री के महत्व को समझ सकते हैं आप। जैसे इसमें इस्तेमाल किया गया केसर। केसर की प्रकृति बहुत तेज होती है। आप जिसे राखी बांध रहे हैं वह तेजस्वी हो, उसके जीवन में धर्म के रास्ते पर चलने की शक्ति में कोई कमी ना आए, इसके लिए वैदिक राखी में केसर का प्रयोग किया जाता है। चंदन, यह बहुत ही शीतल होती है, साथ ही इसका सुगंध आकर्षक होता है। भाई के जीवन में शीतलता बनी रहे और उसे कभी मानसिक तनाव ना हो, इसमें चंदन की बड़ी भूमिका होगी। इन गुणों की वजह से वैदिक राखी में चंदन का इस्तेमाल किया जाता है। दुर्वा, दुर्वा गणेश जी को प्रिय है। इसका राखी में प्रयोग करने का अर्थ यह भी है कि हम जिसे राखी बांध रहे हैं उसके जीवन में किसी तरह की बाधा ना आए। दुर्वा का एक अंकुर लगाने पर वह तेजी से फैलता है और हजारों की संख्या में वृद्धि करता है। भाई के सद्गुणों में भी वृद्धि होती रहे और उसका सदाचार मन की पवित्रता तेज गति से बढ़ती जाए, इसलिए वैदिक राखी में दुर्वा के प्रयोग की व्याख्या है।
अक्षत हमारे रिश्तों के प्रति श्रद्धा भाव का प्रतीक होता है अक्षत। भाई की लंबी उम्र और यशस्वी जीवन की कामना भी इन्हीं अक्षत में छुपी है, इसलिए इसका वैदिक राखी में विशेष महत्व है। सरसों सरसों के दाने की प्रकृति तेज होती है। इससे यह संकेत मिलता है कि समाज के दुर्गुणों, विघ्नों को समाप्त करने में हम सक्षम बने। सरसों के दाने भाई की नज़र उतारने और बुरी नज़र से भाई को बचाने के लिए भी प्रयोग में लाए जाते हैं। तो ये तो मैंने बता दिया वैदिक राखी आप कैसे बनाएं और राखी में वैदिक राखी बनाने में जो जो सामग्री इस्तेमाल में लाई जा रही है उसका क्या महत्व है। अब चलिए जानते हैं राखी बांधते समय आपको मंत्र का उच्चारण क्या करना है। तो जब भी आप भाई की कलाई पर वैदिक राखी बांधे तो मंत्र का उच्चारण करें, एन बधो बलि राजा दानवेंद्रो महाबल तेन त्वा अभिबंधामी रक्षे माचल माचल। इस मंत्र का अर्थ है कि जिस रक्षा सूत्र से महाबली महादानी राजा बलि को बांधा गया था उसी से मैं तुम्हें बांध रही हूँ। हे रक्षा सूत्र, आप चलायमान न हो, यही पर स्थिर रहें। इस रक्षा सूत्र को पुरोहित द्वारा राजा को, ब्राह्मण द्वारा यजमान को, बहन द्वारा भाई को, माता द्वारा पुत्र को तथा पत्नी द्वारा पति को दाहिनी कलाई पर बांधा जा सकता है। तो दोस्तों, आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बेहद बेहद पसंद आई होगी। आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.